नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारा यही प्रयास रहता है कि आपका घर जब बने तो वो टेक्निकली बहुत मजबूत बने और साथ ही साथ वो देखने में भी सुंदर लगे। तो सुंदर लगने के लिए दोस्तों बहुत से लोग फ्रंट एलिवेशन का सहारा लेते हैं कि फ्रंट एलिवेशन को हम किस तरह से बेहतर से बेहतर दिखा सकते हैं दोस्तों। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि अगर आपके घर का जो फ्रंट है वो अगर मान लीजिए 20 से लेकर के 25 फीट, 26 27 फीट तक है तो आप किस तरीके का ये डिज़ाइन जो है वो बिल्कुल एडप्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बालकनी है, इसमें अभी रेलिंग लगाया जाना बाकी है दोस्तों। बाकी दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे मुझे कमी लग रही है, वो ये लग रही है दोस्तों कि जो लटक बीम है उसको दोस्तों आगे के तरफ से एक जो तीन इंच का जो बीम आता है दोस्तों आगे से जो देते हैं उससे दोस्तों कवर किया जाता तो कहीं ज़्यादा लुक इस घर का आ सकता था। फिलहाल दोस्तों क्या-क्या काम किया गया है आपने थंबनेल में तो देख ही लिया होगा दोस्तों, और अगर पसंद है डिज़ाइन तो पूरा वीडियो देखिए। दोस्तों एक चीज़ है कि लटक बीम को कवर करना था, दूसरी चीज़ है दोस्तों कि यहाँ पे बीम के ऊपर देख रहे हैं जो स्टेप डिज़ाइन है वो काफ़ी सही है दोस्तों। और उसके बाद रेलिंग वाला पार्ट तो अभी बचा हुआ है, और उसके बाद देखेंगे दोस्तों तो ये जो कैंटिलीवर स्लैब है आप देख सकते हैं यहाँ पे छज्जा जो निकाला गया दोस्तों, यहाँ पे आप स्टेप डिजाइन देखेंगे, यहाँ पे रेलिंग लगाया जाएगा कुछ इस तरीके से। और मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अगर पसंद आएगा तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, जब इसकी पेंटिंग वगैरह पूरी हो जाएगी फिर भी आपके लिए मैं एक वीडियो डाल दूंगा ताकि आपको पता चले कि आखिरकार ये फिनिशिंग के बाद किस तरह से लगता है। उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों ये वाला जो खिड़की है ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है इनके फ्रंट एलिवेशन के लिए। दोस्तों ये स्क्वायर वाला खिड़की है, उसके ऊपर देखेंगे दोस्तों इस तरह से स्टेप वाला जो ट्रायंगल है मतलब त्रिभुज है वो दोस्तों दिया गया है। ये काफ़ी शानदार लुक इस घर को प्रोवाइड कर रहा है। और मेन चीज़ आपको दिखाना बाकी है दोस्तों, ये दो आप इस तरह से ईंट का पिलर ऊपर तक दोस्तों ले जा सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये वाला जो डिज़ाइन है दोस्तों, और देखने से आपको लग रहा होगा और कि बहुत ही आसान से बन जाएगा ये, ठीक है। और साथ ही साथ ये जो पैरापेट वॉल है दोस्तों इसमें भी कुछ खास डिज़ाइन दिए गए हैं। आप चाहें तो इसके जो गैप हैं वहाँ दोस्तों रॉड यानी कि जो पाइप होता है दोस्तों उसको आप डलवा सकते हैं। जिस तरीके से अलग-अलग मार्केट में अवेलेबल होते हैं दोस्तों, रॉड होते हैं, पाइप होते हैं, तो उनको भी दोस्तों अपने अकॉर्डिंग आप वहाँ पे डलवा सकते हैं खाली जगह में, तो इसका लुक और भी बढ़ जाएगा। और एक कमी मुझे लगी कि दोस्तों यहाँ पे बीम को, लटक बीम को कवर नहीं किया गया है, देखने में थोड़ा सा सही नहीं लग रहा है। अगर वो भी रहता दोस्तों तो इस घर का जो लुक है और थोड़ा सा बढ़ सकता था। उम्मीद करता हूँ दोस्तों अगर आपका 20 से 25 फीट 30 फीट तक आपकी चौड़ाई है घर की तो आप इस चीज़ को एडप्ट कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।